हरे कृष्णा, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आइए जानते हैं षटतिला एकादशी के महत्व, पूजा विधि और शुभ मुहूर्त के बारे में। षटतिला एकादशी माघ मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली एकादशी है और इस दिन तिलों का ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। इस दिन तिलों का छह प्रकार से प्रयोग करने के कारण ही इस एकादशी का नाम षटतिला एकादशी पड़ा। खासकर भगवान विष्णु की पूजा इस दिन तिलों से की जाती है। वैसे तो पूरे माघ के महीने में ही भगवान विष्णु की पूजा तिलों से करनी चाहिए, लेकिन जो लोग पूरे महीने पूजा ना कर पाते हों उन्हें आज के दिन भगवान विष्णु को भोग में तिल अर्पित करने चाहिए, तिल से ही पूजन करना चाहिए, तिल से हवन करना चाहिए और द्वादशी तिथि को भी तिलों का ही दान करना चाहिए। एकादशी के दिन अन्न का त्याग करना चाहिए। खास तौर पर जो लोग व्रत रखते हैं उन्हें इस दिन चावल या चावल से बनी हुई किसी भी वस्तु का त्याग करना चाहिए और अपनी सामर्थ्य के अनुसार द्वादशी तिथि को दान दक्षिणा देकर, तिलों का दान देकर ही व्रत खोलना चाहिए। अगर एकादशी का व्रत रखते समय महिलाओं या कन्याओं को पीरियड्स आ जाते हैं तो व्रत बीच में अधूरा नहीं छोड़ा जाता है। व्रत फिर भी रखना चाहिए, लेकिन खुद से पूजा ना करवा के अपने ही घर के किसी सदस्य से आप पूजा पाठ करवा सकते हैं। आप खुद मोबाइल आदि के जरिए कथा सुन सकते हैं। ऐसे समय में मानसिक पूजा करनी चाहिए। साल 2023 में इस बार 18 जनवरी बुधवार के दिन षटतिला एकादशी है और इसी दिन व्रत रखा जाएगा। एकादशी का व्रत एकादशी के सूर्योदय से लेकर द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक रहता है और इस व्रत के नियम कठिन होते हैं, क्योंकि एकादशी के व्रत में एक दिन पहले दशमी तिथि के सूर्यास्त के बाद भोजन ग्रहण नहीं किया जाता है। 17 जनवरी मंगलवार से एकादशी तिथि प्रारंभ होगी शाम छह बजकर छह मिनट से, जिसकी समाप्ति हो जाएगी 18 जनवरी बुधवार की शाम चार बजकर तीन मिनट पर। और बुधवार को ही शाम के समय हरिवासर का समय भी रहेगा, जो कि मध्यरात्रि तक समाप्त हो जाएगा। मान्यताओं के अनुसार द्वादशी तिथि को कभी भी हरिवासर के समय व्रत नहीं खोलना चाहिए। हरिवासर द्वादशी तिथि का पहला एक चौथाई पहर यानी कि शुरुआत के पाँच से छह घंटे का समय होता है। इस समय खोले गए व्रत को भगवान विष्णु स्वीकार नहीं करते हैं। द्वादशी तिथि प्रारंभ होगी 18 जनवरी बुधवार की शाम चार बजकर चार मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 19 जनवरी गुरुवार की दोपहर एक बजकर अट्ठारह मिनट पर। एकादशी का व्रत हमेशा द्वादशी तिथि को सुबह सूर्योदय के बाद शुरुआत के दो से तीन घंटे के अंदर शुभ मुहूर्त में ही खोल लेना चाहिए। 18 जनवरी एकादशी के दिन सूर्योदय रहेगा सुबह सात बजकर चौदह मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट और राहु काल जो कि अशुभ मुहूर्त रहता है दोपहर बारह बजे से लेकर डेढ़ बजे तक रहने वाला है। यदि आप एकादशी के दिन दान देते हैं या कोई भी शुभ या नया कार्य करना चाहते हो तो राहु काल के समय का त्याग करना चाहिए।
द्वादशी तिथि यानी कि 19 जनवरी गुरुवार के दिन सूर्योदय रहेगा सुबह सात बजकर चौदह मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजे और इस दिन राहु काल का समय रहेगा दोपहर डेढ़ बजे से लेकर तीन बजे तक। द्वादशी तिथि को हमेशा सूर्योदय के बाद और हरिवासर का समय बीतने के बाद ही व्रत खोला जाता है। अगर तिथि पहले ही समाप्त हो रही हो तब भी सूर्योदय के बाद ही व्रत खोलना चाहिए। तो अब जानते हैं कि द्वादशी तिथि को किस समय व्रत का पारण किया जाएगा। गुरुवार के दिन सुबह सवा सात बजे से लेकर दस बजकर दो मिनट तक का समय एकादशी का उपवास खोलने का समय रहेगा। एकादशी उपवास खोलने को व्रत पारण करना भी कहते हैं और इस दिन शुभ मुहूर्त में ही पूजा करके अपनी सामर्थ्य के अनुसार मंदिर में ब्राह्मण देवता को या आसपास किसी निर्धन जरूरतमंद व्यक्ति को दान की सामग्री दान देने के बाद ही व्रत खोलना चाहिए। एक समय दालभ्य ऋषि ने पुलत्स्य ऋषि से पूछा कि हे महाराज, पृथ्वीलोक में मनुष्य ब्रह्म हत्या आदि महान पाप करते हैं, पराये धन की चोरी और दूसरे की सफलता देखकर ईर्ष्या करते हैं, साथ ही अनेक प्रकार की बुराइयों में फंसे रहते हैं, फिर भी उन्हें नरक प्राप्त नहीं होता, इसका क्या कारण है? वे न जाने कौन सा दान पुण्य करते हैं जिससे उनके सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। ये सब आप कृपा पूर्वक मुझे बताइए। तब पुलत्स्य मुनि कहने लगे, हे महाभाग, आपने मुझसे अत्यंत गंभीर प्रश्न पूछा है। इससे संसार के जीवों का अत्यंत भला होगा। इस भेद को ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र तथा इंद्र आदि देव भी नहीं जानते, परंतु मैं आपको ये गुप्त तत्व अवश्य ही बताऊंगा। उन्होंने कहा कि माघ मास लगते ही मनुष्य को स्नान आदि करके शुद्ध रहना चाहिए। इंद्रियों को वश में कर काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ईर्ष्या और द्वेष आदि का त्याग कर भगवान का स्मरण करना चाहिए। पुष्य नक्षत्र में गोबर, कपास, तिल मिलाकर उनके कंडे अर्थात उपले बनाने चाहिए और उनसे 108 बार हवन करना चाहिए। उस दिन मूल नक्षत्र हो और एकादशी तिथि हो तो अच्छे पुण्य देने वाले नियमों को ग्रहण करना चाहिए। स्नान आदि नित्य कर्मों से निवृत्त होकर सभी देवताओं के देव श्री भगवान विष्णु का पूजन करें और एकादशी व्रत रखने का संकल्प करें। दिन भर उपवास रखकर रात को जागरण करना चाहिए। दूसरे दिन धूप, दीप, नैवेद्य आदि से भगवान का पूजन करके फल, मिठाई, पंचामृत या खिचड़ी का भोग लगाएं, जिसमें अनिवार्य रूप से तुलसी दल सम्मिलित करें। उसके बाद पेठा, नारियल, सीताफल या सुपारी का अर्घ देकर भगवान की स्तुति करनी चाहिए कि हे प्रभु, हे भगवान, आप दीनों को शरण देने वाले हैं, इस संसार सागर में फंसे हुओं का उद्धार करने वाले हैं। हे पुंडरीकाक्ष, हे श्रीहरि, आप लक्ष्मी जी सहित इस तुच्छ अर्घ को ग्रहण कीजिए। इसके बाद दान की सामग्री को किसी ब्राह्मण को या योग्य व्यक्ति को दान करें और हो सके तो ब्राह्मण को श्यामा गऊ और तिल का पात्र देना भी उत्तम माना जाता है। तिल से स्नान और भोजन दोनों ही श्रेष्ठ होता है। इस प्रकार जो मनुष्य जितने तिलों का दान इस दिन करता है उतने ही हजार वर्ष स्वर्ग में वास करता है। इस दिन तिलों का छह प्रकार से प्रयोग करना इस प्रकार है: तिल से स्नान, तिल का उबटन, तिल का हवन, तिल से तर्पण, तिल का भोजन और तिलों का दान। इस प्रकार तिलों के छह प्रयोग के कारण ही ये षटतिला एकादशी कहलाती है। इस व्रत को रखने से अनेक प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं। यदि संभव हो तो एकादशी और द्वादशी तिथि दोनों ही दिन आप तिलों का दान कर सकते हैं। यदि एकादशी के दिन दान करना संभव ना हो तो द्वादशी तिथि को तिलों का दान अवश्य करना चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि समय पर या शुभ मुहूर्त में आप किसी को दान ना दे पाएं तो दान की जो भी सामग्री है उसे आप किसी शुद्ध स्थान पर रखें, लेकिन उससे पहले आप चिड़ियों को, गौमाता को या चींटियों को भोजन का कुछ न कुछ अंश देकर ही फिर व्रत खोलें। षटतिला एकादशी की कथा भी आपको एकादशी के दिन हमारे चैनल पर मिल जाएगी। अगर ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आप एकादशी व्रत की कथा भी सुन सकें। और इस बार साल 2023 में अधिक मास भी है, ऐसे में आप सभी के लिए एक प्रश्न है कि अधिक मास में पड़ने वाली एकादशी का क्या नाम है। अगर आप इसका उत्तर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।